जै स्री कृष्णा आद एका दसी पर आई यी सुनते हैं मा तुलसी की यह कथा तुलसी से जुड़ी एक कथा बहुत प्रचलित है स्रीमद भागवत देवी पुरार में इनका आउतरर की दिव्यलीला कथा भी बताई गई है एक बाद शिव ने अपने तेज को शमुन्दर में फेक दिया था उस्षे एक महाते जश्वी बालक ने जन्म लिया यह बालक आगे चलकर जालंधर की नाम से पराक्रमी दैत्य राजा बना इसकी राजधानी का ना जालंधर नगरी था दैत्य राज कालनेमी की कन्या ब्रिंदा का विवा जालंधर से हुआ जालंधर महा राचस्था अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लच्मी को पाने की कामना से युद किया परंतु शमुंदर से ही उत्पन होने की कारण माता लच्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्विकार किया वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलास परवत पर गया भगवान देवाधी देव शिव का ही रूप धर कर माता पार्वती के शमीप गया परंतु माने अपने योगबल से उसे तुरंत पहचान लिया तथा वहां से अंतर ध्यान हो गई देवी पार्वती ने कृध होकर शारा व्रितान भगवान विश्डू को शुनाया जालंधर की पत्नी ब्रिंदा अतियन पती ब्रता इस्त्री थी उशी के पती ब्रत धर्म की सक्ती से जालंधर न तो मारा जाता था और नहीं पराजित होता था इसी लिए जालंधर का नास करने के लिए ब्रिंदा के पती धर्म को भां करना बहुत जरूरी था इसी कारण भगवान विश्रू रिशी का वेस धारण कर बन में जा पहुचे जहां ब्रिंदा अकेली भ्रमर कर रही थी भगवान के साथ दो मायावी राचस भी थे जिन्हें देखकर ब्रिंदा भैभीत हो गई रिशी ने ब्रिंदा की सामने पल में दोनों को भश्म कर दिया उनकी सक्ती देखकर ब्रिंदा ने कैलास परवत पर महादीव के साथ युद कर रहे अपने पती जालंधर के बारे में पूछा रिशी ने अपनी माया जाल से दो बानर प्रकट किये एक बानर के हाथ में जालंधर का सिर था तथा दूसरे के हाथ में धर अपने पती की यहदसा देखकर ब्रिंदा मुर्चित होकर गिर पड़ी खोश में आने पर उन्होंने रिशी रूपी भगवान से बिंती की वह उसके पती को जीवीद करें भगवान ने अपनी माया से पुन जालंधर का सिर घर से जोड दिया परंतु श्वयम भी वह उसी शरीर में प्रविश कर गए ब्रिंदा को इस छल का जरा आभाश न हुआ जालंधर बने भगवान के सार ब्रिंदा पती ब्रता का विवार करने लगी जिससे उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते ही ब्रिंदा का पती जालंधर युध में हार गया इस सारी लेला का जब ब्रिंदा को पता चला तो उसने कुरुध होकर भगवान विश्रू को सिला होने का स्राप दे दिया तथा श्वयम सति हो गई जहां ब्रिंदा भश्म हुई वहां तुलसी का पवधा उगा भगवान विश्रू ने ब्रिंदा से कहा ही ब्रिंदा तुम अपने सतित्व के कारर मुझे लच्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी जो मनुश्य भी मेरे साली ग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा उसे इस लोग और परलोग में बिपुल्यस प्राप्त होगा जिस घर में तुलसी होती है वहां यम के दूत भी अश्मय नहीं जा सकते गंगा वर नर्मदा के जल में अश्नान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है चाहे मनुश्य कितना भी पापी क्यों नहों मृत्यू के समय जिसके प्रार मंजरी रहे तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं वह पापोंशे मुक्त होकर बैंकूंठ धाम को प्राप्त होता है जो मनुश्य तुलसी वह आवनों की छाया में अपने पित्रों का स्राध करता है उसके पित्र मुख को प्राप्त हो जाते हैं उसी दैत्य जालंधर की यह भूमी जलंधर नाम से बिख्यात है सती ब्रिंदा का मंदीर मुहल्ला को किसंचंद में इस्थित है कहते हैं इस अस्थान पर इत प्राचीन गुफा थी जो सीधी हरी द्वार तक जाती थी सचे मन से 40 दिन तक सती ब्रिंदा देवी के मंदीर में पूजा करने से सभी मनूरत पूर होते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें सेर करें हमारी चैनल भक्ती गाथा को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन औल पर सेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद